हेलो एबरीवन, वेल्कुम टू परमेडिकल पिग्यान, आज का मारा टॉपिक है कमपोजिशन ओफ यूरीन, आज के लेक्ष्टिन में हम देखेंगे कि हमारा जो यूरीन होता है, उसके अंदर आपको क्यार कैशिजिए देखने को मिलती है, इससे पहले हम देखें, हम यूर करें हम तो इसका कलर कैसा होता है, क्लियर कलर होगा, कुलकुल पारदर्शी होगा, ये, amber कलर होता है, या फिर इसको बोल सकते हैं, आपका straw कलर होगा, ये, जैसे आपकी straw होती है, ठीक है, पाइप जो नहीं होती, जिससे juice पीते हैं, उस कलर का होगा थोड़ा सा ये, due to the presence of eurobilin, तो आपका यह color है, amber color है, किसकी विए से है, वो आपका eurobilin की वज़े से, eurobilin क्या है, एक आपकी pigment है, जिसकी विए से आपका, यह ring का color, आपका pale या फिर amber आपको दिख रहा है, ठीक है, eurobilin आपका कैसे बनता है, है, आपका जब hemoglobin टूटता है, जब पुराने RBC टूटते हैं, hemoglobin भी टूटेगा, तो जब hemoglobin टूटता है, तब आपका eurobilin भी बनता है, ओके, फिर आपका जो order की हम बात करें, या फिर order को हम smell बोलती है, तो इसकी smell कैसी होती है, aromatic होती है, हलिकी सी aromatic की smell होती है, pH की हम बात करें, तो एक freshly voided urine में, आपका जो urine होगा, वो कैसा होगा, slightly acidic होगा, ओके, और इसका जो pH होगा, वो कितना होता है, 4.6 से 7.0 इसका pH होता है, specific gravity इसकी कितनी होती है, 1020 से 1030 की specific gravity होती है, और urine का जो output होता है, वो कौन control करता है, आपका ADH, ADH क्या है आपका anti-diuretic hormone होता है, जो की release होता है, आपका pulmonary gland की, आपका जो pulmonary gland होता है, जो की brain में present होता है, उदर आपका क्या होगा, उदर के posterior lobe से हमारा ADH hormone निकलेगा, जो की control करेगा, आपके urine के output को कि कितना आपका urine बनना है, कितना नहीं बनना है, ओके, फिर आप यह देख़े, urine की comparison, इसमें देख़ी है, आपको यह test tube दिख रही है, अगर test tube के अंदर हम urine डालें, और उसको देखें, तो आपका जो urine होगा, उसमें आपका जो 96% क्या होगा, वाटर होगा, बाकी जो 2% होगा, वो कितना होगा, आपका यूरिया होगा, और बाकी जो बच गया remaining 2%, उसमें आपके क्या चीज़े पाए जाती है, उसमें आपको मिलता है uric acid, creatinine, ammonia, sodium, potassium, chloride, phosphate, sulfate, oxalate, इस तब मिला के आपका बाकी का 2% बनाते हैं, तो आपके यूरियन में, आपका maximum amount क्या है, water ही है, और बाकी amount क्या है, आपका waste है, ठीक है तो students, यह हमारा आज का lecture urine की composition के बारे में, I hope कि आपको सुन्में आया होगा, urine क्या होता है, उस normally urine कैसा होता है, उसकी composition कैसी होती है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, तो वीडियो को like करना, और अपने classmates के साथ वीडियो को जरूर शेर करना, मिलते हैं, भौल जल्दी next वीडियो में अब तक के लिए, बाई बाई